हलो फ्रेंड्स मैं आज ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ मुझे एक क्वेरी आई थी कमेंट बॉक्स में जो मैंने आट टेक्स्ट बॉक्स में लिए आपके रेफरेंस के लिए तो ये गनेश करके है और इन्होंने क्वेरी की है कि यहां पर कुछ अमाउंट है अमाउंट के ब्रैकेट से और उस ब्रैकेट के टैक्स डिस्टिबिशन या टैक्स उनको अपलाई करना है तो उन्होंने कहा है कि 0 से 1000 अमाउंट तक 0% ही होना चाहिए टैक्स 1000 के बेसिकली उपर 2400 तक 12% और ऐसे कुछ उन्होंने ये तीन ग्रीट दी हुई है और वो पूछ रहे कि formula क्या रहेगा तो हम start करते formula से पहले हम use करेंगे इसे दो तरीके से हम कर सकते एक है if function और दूसरा है we look up तो हम देखते कैसे करना है पहले हम use करेंगे if function if जो हमारी logical value है हम ये लेंगे if अगर ये less than 1001 है तो हम लेंगे यहाँ पे 0% जो else part है हमारा तो ये अगर value true हो गई तो 0% आएगा अगर 1001 के नीचे है तो 0 आएगा else part में हम दूसरा एक if function ये यूज करते है nested if अगर and होगा क्योंकि हमें दो condition चेक करनी है if मतलब and के अंदर ये वाली जो 20L में value है greater than 1000 और same जो sale में value है less than 2401 है तो 12% else कॉमा देखे 28% ठीक है हम ये if को close कर रहे है second वाला और पहला वाला if को 0% और हम इसे drag कर देंगे ठीक है तो जैसे के आप देख रहे हैं यहां पर values आईए अगर मैं 5000 अगर लेता हूं तो 180 रहेगा अगर यहां पर मैं ऐसे कुछ और दूसरा तरीका यह है कि using VLOOKUP हमें कैसे करना है तो यहां पर एक greed दी थी मैं इसको यहां पर ले लेता हूं तो यहां पर यह एक greed है जैसे कि यहां से ही मैंने लिया है 0-1 तो 0-1000 तक 0 रहेगा नेक्स्ट जो हमारा breakout है वो 1001 है तो मैंने वो यहां पर लिया और यहां पर उनका next था कि 2401 से उपर है तो 28% अभी उन्होंने यहां पर 7400 तक ही दिया है उसके उपर कितना tax लगाना है तो मैं ऐसा assume करके चलता हूं कि 2401 के उपर कितने भी एक लाग भी होगा तो उनको हम 28% ही देंगे tax या apply करेंगे तो we look up के लिए क्या करना है simple we look up करना है यह cell जो हमारे जो value पे हम tax निकल रहे है वो लेना है comma करके यह grid select करना है आप कहीं से भी कर सकते हो header या values कैसे भी इसको मैं lock करता हूं क्योंकि हम formula नीचे drag करेंगे सारे cell के लिए comma column index जो हमारा tool रहेगा क्योंकि इसमें percentage दूसरे column में यह grid वाले जो table में इसलिए मैं tool हूंगा और जो यह last वाला argument है वो हमें नहीं लेना है ठीक है तो हमें इसमें छोड़ देना है या फिर हम इसे क्या करेंगे जो हम approximate match लेना है exact match नहीं लेना है ठीक है तो हमें exactly same result आ रहा है अगर मैं यहां पर value change कर रहा हूं दोनों का 0% हो रहा है तो यह था इस query का वीडियो मिलें नेक्स ट्रिक के साथ बाए बाए